स्टूडेंट्स, अभी हम चालू कर रहे हैं लेक्चर नंबर 14, जिसमें आपको डिस्कस करना है division algorithm for polynomial. जो हम डिस्कस करेंगे आज ये वीडियो का जो टॉपिक है वो division of algorithm for polynomials. तो polynomials के लिए डिवीजन रूल कैसे अप्लाई करना है, क्या करना है, वही हमें आज डिस्कस करना है। थोड़ा ये लेक्चर छोटा भी होगा लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे 2.3 इससे ही सॉल्व होगी, तो जो भी ये इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है वो आप प्रॉपर तरीके से लिखना, अदरवाइज आप कंफ्यूज कंफर्म होंगे। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या लिखना है, तो आप बोलोगे sir if p of x, जो मतलब एक दिया हुआ है पॉलिनोमियल पी ऑफ एक्स और दूसरा पॉलिनोमियल दिया हुआ है g of x, are two polynomial with g of x is equal to zero नहीं होगा, g of x is not equal to zero, then we can find the polynomial q of x and the r of x such that, कैसे मिलेगा, तो उसका ये लिखा हुआ है p of x is equal to g of x into p q of x plus r of x। आप बोलोगे सर ये p q r g क्या है, तो वो पढ़ते हैं। सबसे पहले p of x को बोलेंगे डिविडेंड। क्या बोलेंगे? डिविडेंड। आप नीचे यहाँ देख सकते हो, मैंने यहाँ लिखा हुआ है डिविडेंड, ये p of x आएगा। G of x क्या होगा, तो आप बोलोगे सर डिवाइजर। क्या होगा? डिवाइजर g of x होगा। बाद में q of x quotient क्या आएगा? क्वोशंट प्लस रिमाइंडर, जो माइनस करने के बाद जो भी बचेगा उसको हम रिमाइंडर बोलेंगे। फिर से एक बार बोल रहा हूँ, ध्यान से समझते जाना। P of x, आप बोलोगे सर ये क्या होगा, P of x जो है वो डिविडेंड होगा। क्या होगा? डिविडेंड। G of x हमारा क्या होगा? डिवाइजर। क्या होगा? डिवाइजर। Q of x जो होगा वो क्वोशंट होगा और उसके बाद रिमाइंडर जो होगा वो r of x होगा। इसके साथ आप बोल सकते हो कि बेसिक आपका ये क्लियर होना चाहिए। ये क्लियर होने के बाद आप बोलोगे इतना प्रॉपर तरीके से लिख देना। अभी हमें सम कैसे सॉल्व करना है वो मेन पॉइंट समझते हैं। ये आप सम देखोगे तो सम को मैंने हाईलाइट भी थोड़ा अलग तरीके से किया है, रेड लेटर में लिखा हुआ है, तो आपको बोलूँगा कि ये स्टेप आप प्रॉपर लिखना, अदरवाइज आप कंफर्म इसमें थोड़े डाउट आएंगे, तो आप लिखोगे तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। This result is known as a division of division algorithm for the polynomials. जो हमने ये पहले पढ़ा हुआ है वो होगा किसका, division algorithm इसको बोला जाएगा। Step of solving the sum, कैसे स्टेप में सॉल्व करना है, तो ये स्टेप आपको ध्यान रखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, arrange p of x and g of x in standard form और असेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग ऑर्डर मतलब आप बोलोगे सर सबसे बड़ी पावर से छोटी पावर तक आपको जाना है। जैसे समझ लो मैंने लिखा है three x five plus two x six और बाद में लिखा है फाइव एक्स फोर। तो आप बोलोगे सर सिंपली आपको अरेंज करना है, पहले बड़ी power two x raise to six, same way five, पहले थ्री आएगा three x raise to power five और बाद में आएगा फाइव इंटू एक्स की पावर फोर। जैसे ये ख़त्म होगा तो हमारा क्या होगा, इसका जैसे ख़त्म होगा तो इसको हम बोलेंगे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किया या स्टैंडर्ड फॉर्म में अरेंज किया। बड़ी पावर से छोटी पावर तक आपको अरेंज करना है, ये पहला स्टेप है। बाद में आपको डिवाइड करना है, किसको डिवाइड करना है, पी ऑफ एक्स को डिवाइड करना है जी ऑफ एक्स के फर्स्ट टर्म के साथ, तो आपको मिलेगा क्वेश्चन का फर्स्ट टर्म। देखो मैंने क्या डिवाइड करने को बोला है तो वो आप शांति से देखते जाओ तो आप बोलोगे सर ये जो पी ऑफ एक्स है, पी ऑफ एक्स को डिवाइड करना है जी ऑफ एक्स से, तो मिलेगा क्यू ऑफ एक्स की फर्स्ट टर्म जो यहाँ पे लिखा हुआ है, we get q of x and multiply with g of x. तो मल्टीप्लाई करना है जी ऑफ एक्स के साथ, वो जो आएगा वो पी ऑफ एक्स में से हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। और ये रिपीट करते जाना है, two three four step repeat करना है, कब तक, जब तक आपका बेसिक are of x मतलब रिमाइंडर जो होता है वो ज़ीरो नहीं आता और रिमाइंडर की जो पावर है वो कम आ जाएगी किसकी, जी ऑफ एक्स के साथ, तब भी आपका ये आंसर होगा। इसको थोड़ा एक्सप्लेन करते हैं, जैसे लिखा हुआ है यहाँ पे, तो आखिर में जो होगा वो यहाँ ज़ीरो आ गया तो आपका सम खत्म हो जाएगा। अभी आप बोलोगे नहीं सर इसके सिवा एक ऑप्शन वो है जी ऑफ एक्स है और यहाँ पे are of x है, तो are of x छोटा होगा और जी ऑफ एक्स बड़ा होगा। कई बच्चे बोलेंगे सर ये छोटे बड़े में तो हमें कभी समझ में आता ही नहीं है, तो वो समझो तो वो बहुत सिंपल है। यहाँ पे समझ लो two x square plus one है और जो यहाँ पे है वो ट्वेंटी एक्स प्लस फाइव है। तो अभी आप देखोगे जी ऑफ एक्स की पावर कैसी है, तो जी ऑफ एक्स की पावर बड़ी है और are of x की पावर छोटी है, तो वहाँ आके हमें सम को छोड़ देना है, वही आपका रिमाइंडर होगा। इसके साथ मैं बोलूँगा कि ये स्टेप को प्रॉपर तरीके से लिखना, ये स्टेप को मैं बहुत इंपॉर्टेंस दूंगा क्योंकि यही स्टेप से हम आगे सॉल्व करने वाले हैं, तो आपको ये स्टेप बाय स्टेप ध्यान रखना है कि कैसे करना है। कहीं पे भी कोई कन्फ्यूजन आता है तो आप मुझे मैसेज मतलब नीचे कमेंट सेक्शन लिख सकते हो, और ये खाली प्रॉपर लिख देना, सम सॉल्व करवाऊंगा तो बहुत ईजी हो जाएगा। हम अभी स्टार्ट करेंगे 2.3 का पहला सम जो डिस्कस करना हम स्टार्ट करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लेकिन इसके बाद वाला स्टेप तो आपको शांति से पढ़ना ही पड़ेगा सॉल्व करने के बाद, तब भी आपको समझ में आएगा। ये स्टेप देख के कुछ समझ में आने वाला नहीं है, तो मैं आपको बोलूँगा अभी 2.3 ध्यान से देखना। मिलते हैं नई।